हेलो एवरीवन, नमस्ते and welcome back to our channel. तो उम्मीद करती हूँ कि आप सभी बहुत ही बढ़िया होंगे, खुश होंगे, मज़े में होंगे। आ, मैं भी यहाँ पर ठीक हूँ। तो ये जो वीडियो है वो कल के वीडियो का ही कंटिन्यूएशन है, जहाँ पर वीडियो कल मैंने एंड किया था वहीं से आज मैंने वीडियो की करी है शुरुआत। तो ढेर सारे कपड़े जो थे वो कल मैंने हाथ से वॉश किए थे, और क्यों किए थे वो मैंने कल बताया था कि आ, शादी के मज़े तो ले लिए हैं, लेकिन अब आ, जो पीछे के साइड इफ़ेक्ट जो रहते हैं ना, हर जैसे दवाई के कोई ना कोई साइड इफ़ेक्ट, फ़ायदे तो होते हैं लेकिन हाँ उसके साइड इफ़ेक्ट होते हैं। तो वैसे ही अगर हम कहीं बाहर घूमने जा रहे हैं या शादी में जा रहे हैं या किसी पार्टी में जा रहे हैं तो बड़े अच्छे से तैयार व्यार होके जाते हैं, और शादी वादी में जाते हैं तो दो तीन दिन के कपड़े वगैरह लेके जाते हैं, ज्वेलरी लेके जाते हैं, मतलब हर चीज़। तो उसमें तो बड़ा मज़ा आता है एंजॉय, लेकिन जो आने के बाद में जो रायता फैलता है ना उसको समेटना बड़ा मुश्किल हो जाता है। तो मैं भी बस एक दो दिन से उन्हीं कामों में लगी हुई हूँ। तो कल मैंने ढेर सारे ये जो कपड़े थे आ, वो मतलब वॉश किए थे हाथ से। और एक्चुअली मेरा जो वॉशरूम है अंदर वाला भी और बाहर वाला भी दोनों ही छोटे ही हैं, और जो नए कपड़े होते हैं ना तो एक हमेशा डर सा बना रहता है कि कहीं कपड़ों का कलर जो है वो इधर उधर ना लग जाए। तो इसीलिए जैसे ही मैंने कपड़े वॉश किए थे, कुछ देर ही मैंने बाथरूम में नल पर और जो कपड़े वगैरह टंगाने के लिए जो है वो लगे रहते हैं ना हैंगर वगैरह, तो वहाँ पर हैंग किए थे और अभी सारे ही कपड़े मैंने सुखा दिए हैं। खाना वगैरह सबका हो गया था, जैन साहब शॉप पे चले गए हैं और बाबूजी अंदर सो रहे हैं, मम्मी जी बाहर टीवी में कुछ तो देख रहे हैं। और अब यहाँ पर मेरा डस्टिंग वस्टिंग का काम तो सारा कंप्लीट हो गया था, खाली जो किचन की क्लीनिंग है उसका काम मेरा बाकी रह गया था। तो मतलब ये किचन की क्लीनिंग का काम जो है वो मैं सबसे लास्ट में करती हूँ, क्योंकि किचन की क्लीनिंग जो है वो एक ऐसा मतलब आप समझ लीजिए ना कि क्लीनिंग का पार्ट होता है जो इम्पोर्टेंट तो है ही है, और इसको आराम से करना भी चाहिए। आराम से मैं करती भी हूँ, क्योंकि अगर हम थोड़ी भी लापरवाही बरतेंगे ना किचन की क्लीनिंग में तो फिर आपकी किचन के अंदर एक स्मेल, कॉकरोच, कीड़े मकोड़े, मतलब मतलब बहुत सारी चीज़ें जो है वो घर बना देगी, और फिर उसके बाद में आप उनके उपाय करते करते थक जाओगे, लेकिन वो ख़त्म होने का नाम नहीं लेते हैं। तो इसीलिए ज़्यादा ज़रूरी है कि आप हमेशा डेली क्लीनिंग जब आप करते हैं किचन की ना, तो किचन का हर एक पार्ट जो है वो अच्छे से क्लीन कीजिए। और रोज़ अगर हम नियम से किचन की साफ़ सफाई करते हैं ना तो फिर हमको ज़्यादा एफर्ट नहीं देने पड़ते हैं। मुझे हार्डली फिफ्टीन मिनट जो है वो देना होता है डेली, और फिफ्टीन मिनट में मेरा किचन जो है वो बहुत ही अच्छे से चमक जाता है। तो फिफ्टीन मिनट की क्लीनिंग के अंदर पूरा स्लैब क्लीन करना है, पीछे की जो टाइल्स है वो क्लीन करनी है। और एक मेन चीज़ ये कि सुबह से लेके, मतलब जब मैं सुबह उठती हूँ पाँच सवा पाँच बजे, तब से लेके लंच मतलब बनाने और खाने तक जितने भी बर्तन होते हैं, जितनी भी चीज़ों के हाथ लगता है, मैं उनको ज़रूर क्लीन करती हूँ। जो चीज़ें मुझे वॉश करनी है उनको वॉश करूँगी, या फिर कुछ चीज़ें हैं जैसे कि मिक्सर हो गया है, ठीक है, या फिर जैसे घी तेल के जो कंटेनर है जो कि रोज़ हम धो तो नहीं सकते, लेकिन हाँ उनको मैं गीले और सूखे कपड़े से अच्छे से क्लीन करती हूँ ताकि वो ग्रीसी ना रहे। तो ये छोटे मोटे से टिप्स होते हैं, यदि हम उनको रेगुलर फॉलो करते हैं ना तो हमारा किचन जो है हमेशा अच्छा बना रहता है। और स्पेशली मेरा किचन तो काफ़ी छोटा है, आपको दिख ही रहा होगा। और छोटे किचन में सामान बहुत सारे हैं। अगर आपने मेरा किचन का टूर देखा होगा तो इतने सारे सामान किचन के अंदर मैंने रखे हुए हैं। लेकिन ये कि थोड़ी सी मेहनत करती हूँ, ज़्यादा नहीं, सिर्फ फिफ्टीन मिनट्स की मेहनत से मेरा किचन जो है वो हमेशा चमचमाता हुआ एकदम क्लीन और ऑर्गेनाइज बना रहता है। तो यहाँ पर मेरा जो मेन प्लेटफॉर्म है उसको मैंने क्लीन कर दिया था, बर्तन जो थे वो सारे ही क्लीन हो गए थे। हाँ, और एक चीज़ आपको ये भी बोलूँगी कि, कि मतलब आप जब काम करते हो ना तो काम के बीच में अगर आपको एक मिनट का भी टाइम मिलता है ना तो उस बीच में आप खड़े रहने के बजाय, टाइम वेस्ट करने के बजाय अगर सिंक के अंदर दो चार बर्तन पड़े हैं तो उनको क्लीन कर दो। अगर बर्तन नहीं है तो आप किचन का कोई भी कैबिनेट जो कि कम गंदा, अगर ज़्यादा गंदा है तो उसमें आपको अच्छा खासा टाइम देना पड़ेगा, लेकिन यदि कम गंदा है तो आप उसको साफ़ कर सकते हो। तो आ, मैं जैसे कि चाय वगैरह बना रही हूँ तो चाय जब तक बनती है ना तो उस बीच में खड़ी नहीं रहती। आपने देखा भी होगा कई बार चाय बनाते बनाते आ, मैं अगर आटा लगाना है तो आटा लगा दूँगी, अगर सब्जी को छोंक लगाना है तो वो कर दूँगी। कभी अगर बर्तन वगैरह पड़े हैं तो उनको अरेंज कर देती हूँ। कभी फ्रिज के ऊपर का जो पोर्शन है जहाँ पर अक्सर डस्ट जमी जाती है तो उसको क्लीन करती हूँ। तो ये छोटे मोटे काम जो है वो पैरेलल में मैं करती रहती हूँ। और यहाँ पर देखो बातों बातों में मेरा पूरा किचन जो है वो अच्छे से चमक गया। अभी बज रही है शाम की साढ़े चार और अभी कुछ देर पहले ही मैं सो के उठी हूँ। आज थोड़ा सा एक्चुअली लेट सोई थी क्योंकि आज दिन को मैं आ, मम्मी जी को ना वहाँ लेके गई थी, हॉस्पिटल लेके गई थी। कल के वीडियो में मैंने आपको बताया था कि मम्मी जी की तबीयत जो थी वो थोड़ी ठीक नहीं थी। उनको मतलब जिस दिन हम लोग शादी में गए थे ना लोनावला, उसी दिन रात को आ, मतलब पूरी रात उनको बहुत ज़्यादा चक्कर वगैरह आए थे। तो हमको लग रहा था कि शायद उनको बीपी वगैरह का कुछ इशू होगा और हम गए भी थे हॉस्पिटल। और आप बात नहीं मानोगे, मतलब आ तो सिर्फ उनको चक्कर ही रहा था, लेकिन हम करीबन चार हॉस्पिटल्स में घूमे थे। एक बार एक हॉस्पिटल में गए तो वहाँ पर उन्होंने बीपी मेज़र किया तो बीपी जो था उनका टू हंड्रेड नाइन्टी आया। तो वहाँ से डॉक्टर ने फिर किसी दूसरे हॉस्पिटल में हमको रेफ़र कर दिया। फिर दूसरे हॉस्पिटल में गए तो वहाँ पर उसने इतने सारे टेस्ट लिख दिए और एडमिट होने के लिए बोला। फिर हम एकदम से जिन सबको याद आया कि उनका एक बहुत ही ख़ास फ्रेंड ही है, डॉक्टर है अच्छा, उसके पास चले जाते हैं तो वो एक अच्छी सी हमको राय दे देगा। तो फिर हम वहाँ पर गए तो फिर उन्होंने बहुत सारी चीज़ें इनसे पूछी मम्मी जी से, और चक्कर जो है वो किस तरीके से आए, मतलब क्या कर रहे थे तब आए, तो ये सब चीज़ें उन्होंने पूछी ना। तो फिर उन्होंने बोला कि भाई बीपी वगैरह का इतना कुछ इशू नहीं है, थोड़ा सा इनके कान में मतलब प्रॉब्लम है ना, तो उस मतलब कम भी सुनाई देता और एक मतलब थोड़ी सी आवाज़ जो है उनके कानों में हमेशा उनको लगता है कि आती रहती है। तो शायद उस वजह से उनको कभी कभी ये चक्कर की प्रॉब्लम होती है तो उसी का आपको ट्रीटमेंट कराना पड़ेगा। तो मुझे शाम को फिर से एक ईएनटी जो डॉक्टर है उनके पास में भी जाना है। तो उसी चक्कर में आज दिन को ना मतलब मॉर्निंग के जो मेरे सारे काम थे वो करते करते एक बज गई थी। फिर मेरी हाउस हेल्पर आई थी, फिर बच्चे भी आ गए थे। तो बच्चों को खाना वगैरह रख के और फिर मैं डायरेक्ट मम्मी जी को लेकर हॉस्पिटल चली गई थी और घर आई तब तक एक घंटा हो गया था और फिर मैं इतनी ज़्यादा थक गई थी क्योंकि बाहर बहुत तेज़ वाली धूप थी, बहुत ही तीखी धूप थी। तो आने के बाद में फिर मेरी हिम्मत नहीं हुई थी। तो ये जो बच्चों के टिफ़िन वगैरह है जो कि मैं हमेशा बच्चे स्कूल से आते हैं ना तो तुरंत साफ़ कर देती हूँ। तो टिफ़िन है, बॉटल है, बच्चों ने जो खाना वगैरह खाया था वो प्लेट थी और अभी मैंने अपने लिए जो चाय बनाई थी तो वो बर्तन, तो ये जितने भी बर्तन हैं वो मैं एक बार साफ़ कर दूँगी। और आप सबकी डिमांड पर ही मैंने ये बर्तन साफ़ करने का वीडियो जो है वो बनाया, अदरवाइज़ मैं आजकल अवॉइड ही करती हूँ। लेकिन मेरी एक प्यारी सी सब्सक्राइबर है, नाम तो एक्चुअली मैं भूल गई हूँ, लेकिन उन्होंने बोला था कि दीदी आप ना आजकल बर्तन साफ़ करने का वीडियो जो है वो नहीं डाल रहे हो, मुझे बर्तन साफ़ करने में बहुत आलस आता है और आप जब वीडियो डालते हो ना तो मुझे काफ़ी मोटिवेशन मिलता है। तो मैं आपको हमेशा से कहती आ रही हूँ कि मैं कोई भी काम ऐसा नहीं है कि मैं जो स्पेशल कर रही हूँ, मैं वही सारे काम करती हूँ जो शायद हर एक indianhousewife अपने घर में करती है। बस मेरा एक ही मोटिवेशन होता है कि आप मेरे वीडियो देख के थोड़ा सा मोटिवेट होते हो बस, और कुछ नहीं है। बाकी हाँ ठीक है, कभी कोई चीज़ स्पेशल कुछ हो जाती होगी, बाकी तो रूटीन के जो काम है बस वही है। तो इसीलिए आज मैंने ये वीडियो जो है वो बर्तन साफ़ करने वाला बनाया है, थोड़े बहुत ही बर्तन थे। तो आज के वीडियो के अंदर मैंने आपको कुछ क्लीनिंग के टिप्स जो है वो मतलब दिए हैं। एक्चुअली वीडियो मैंने इसी बेस पर ही मतलब शुरू करा था, ये सोच के बनाया था कि आज मैं आपके साथ में अच्छे अच्छे क्लीनिंग के टिप्स जो है वो दूंगी। तो वीडियो के स्टार्टिंग में मैंने कुछ टिप्स आपको दिए थे कि आपको पैरेलल में काम जो है वो करते रहना है और जब भी आप किचन में रहते हो तो खड़े होने के बजाय छोटे मोटे कुछ ना कुछ काम करते रहिए। और इसके अलावा सिंक के यहाँ पर आपको एक छोटा सा वाइपर ज़रूर रखना है। वाइपर से क्या होता है ना कि जब आप जितनी भी बार हाथ धोने जाएंगे या फिर कोई भी बर्तन साफ़ करेंगे ना तो आसपास का एरिया जो है वो गीला हो जाता है और फिर आप उतनी बार मॉप करेंगे, फिर उस मॉप को वापस से धोएंगे, तो ज़्यादा अच्छा है कि एक छोटा सा वाइपर यदि होगा ना तो आपका काम जो है वो आधे से भी कम हो जाएगा। और पोछा लगाने से क्या होता है, जो फर्श होती है ना वो तुरंत नहीं सूखती, उसमें टाइम लगता है, लेकिन वाइपर से तुरंत फर्श जो है वो सूख जाती है। और वाइपर जो है वो बहुत ज़्यादा महंगे भी नहीं आते हैं, तो बहुत कम कॉस्ट में भी आप चीज़ें जो है वो ला के और अपने काम को और अब समय दोनों की बचत कर सकते हैं। तो ये बहुत ही है छोटा सा टिप है लेकिन काफ़ी अच्छा है। तो यहाँ बातों बातों में बर्तन भी साफ़ हो गए थे और अब मैं कर रही हूँ यहाँ पर डिनर की तैयारी। और डिनर में आज कोई ऐसा स्पेशल कुछ नहीं बन रहा है। आज मॉर्निंग में मैंने मूंग की दाल बनाई थी, साथ में करेले की सब्ज़ी बनाई थी। तो जिस दिन भी घर में मूंग की दाल बनती है ना तो सब लोग मतलब मुँह जो है वो ऐसा बनाते हैं ना मूंग की दाल के नाम से ही। लेकिन ये कि कभी कभी मतलब कुछ ऑप्शन नहीं होता है ना तो फिर मैं सोचती हूँ कि और मुझे ऐसा लगता भी है कि कभी कभी बना देना चाहिए पाँच दस दिन में एक बार मूंग की दाल मतलब पसंद तो कम आती है, लेकिन ना थोड़ी सी हेल्दी तो होती ही है। तो बनाती हूँ, लेकिन मुझे पता है कि उसका आधा ही पोर्शन जो है वो खाने में आएगा, आधा पोर्शन पड़ा रहेगा। तो सबने करेले की सब्ज़ी थी वो अच्छे से खा ली थी और खाली चावल के साथ में थोड़ी थोड़ी सी दाल खाई थी। तो थोड़ी सी दाल जो थी वो बच गई थी। तो मैंने सोचा उसको, उसके पराठे बना देती हूँ। तो वैसे भी मेरे घर में जब भी थोड़ी भी दाल बचती है ना, दाल बचे या चावल बचे तो मैं उनके पराठे बनाती हूँ क्योंकि बहुत ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। तो यहाँ पर मैंने आटा लगा दिया है और इन पराठों के साथ में मैं टमाटर की खट्टी मीठी वाली, रस्सेदार वाली सब्ज़ी बना रही थी और उसी बीच में याद आया कि जो तेल का कंटेनर है उसके अंदर तेल ख़त्म हो गया है। तो यहाँ पर मैंने थोड़ा सा तेल जो इसमें निकाल दिया है। अच्छा ये जो तेल है ना वो आपको सफोला एक्टिव का डिब्बा दिख रहा होगा, लेकिन इसके अंदर सफोला एक्टिव ऑयल नहीं है। अगर आपने मेरा भी लेटेस्ट डी मार्ट हॉल वीडियो देखा होगा ना तो मैं लेकर आई थी गिन्नी का ग्राउंडनट फिल्टर्ड ऑयल, क्योंकि आजकल हमने ये जो आते हैं ना रिफाइंड ऑयल, वो बिल्कुल बंद कर दिए खाना। तो तीन चार महीने हो गए, मैं फ़िल्टर वाला ऑयल ही लेके आती हूँ, चाहे ग्राउंड ग्राउंड नट का लेके आऊँ, चाहे सनफ्लावर का लेके आऊँ, किसी का भी लाती हूँ, लेकिन लाती हूँ फ़िल्टर वाला। तो जो मैं ये इस बार गिन्नी का जो डिब्बा लेकर आई थी ना तो उसमें ना मैंने ध्यान नहीं दिया, उसमें नल था ही नहीं। पिछली बार भी मेरे दिमाग से निकल गया था और इस बार भी दिमाग से निकल गया। तो अगर उसमें नल नहीं होता है ना तो पंद्रह लीटर का डब्बा है, ऑयल निकालने में बहुत दिक्कत होती है। तो मेरे पास में ये डिब्बा जो था वो पड़ा हुआ था, तो जैन साहब ने सारा ऑयल जो है वो इसके अंदर शिफ्ट कर दिया और इसके अंदर है ना टैप लगा हुआ है, नल लगा हुआ है, तो ऑयल निकालना काफ़ी ज़्यादा आसान हो जाता है। तो यहाँ पर बस मैंने फटाफट से टमाटर की सब्ज़ी को लगा दिया है तड़का। दो से तीन मिनट में ये सब्ज़ी जो है वो बनकर हो जाएगी रेडी। और बस थोड़ा सा मैंने पानी डाल दिया क्योंकि सूखी सूखी सब्ज़ी के साथ में ना खाना बिल्कुल भी सही नहीं लगता है। पराठों के साथ में थोड़ी सी रस्सेदार सब्ज़ी होती है ना तो अच्छा आता है टेस्ट। तो बस यहाँ पर मैंने आटा लगाया था और बाबूजी के लिए मैंने प्लेन रोटी का आटा भी लगा दिया है क्योंकि बाबूजी ये मसाले वाले पराठे बिल्कुल भी खाना पसंद नहीं करते हैं। खैर उनको टमाटर की सब्ज़ी भी बिल्कुल पसंद नहीं है, इसके लिए उनके लिए मैंने थोड़ा सा दूध जो है वो भी गर्म करने रख दिया है क्योंकि वो दूध के साथ में रोटी बड़े ही शौक़ से खाते हैं। और बस इसी बीच में आ, मतलब सवा पाँच बजे का कुछ टाइम हो गया था, मम्मी जी बाबूजी नीचे गार्डन गए थे तो वो दोनों आ गए। अभी मैं फटाफट से बनाऊंगी रोटी।
और ये शाम का जो साढ़े पाँच से साढ़े छः बजे का टाइम होता है ना, वो मेरे लिए काफ़ी ज़्यादा हेक्टिक हो जाता है, क्योंकि इस बीच में रोटी भी बनानी है, इस बीच में बच्चे ट्यूशन से आते हैं और सबके लिए मतलब खाना बनाना है, सबको खाना सर्व करना है। उसके बाद मैं किचन की क्लीनिंग करती हूँ, बर्तन वगैरह साफ़ करती हूँ। उसके बाद में साढ़े छः बजे तक दूध वाले भैया जो है वो दूध भी दे के जाते हैं, तो दूध वगैरह गर्म करना है। तो ये सारे काम जो है वो मतलब इस एक घंटे में, सवा घंटे में होते हैं। लेकिन हाँ ये है कि शाम को सात बजे के बाद में मैं बिल्कुल फ्री हो जाती हूँ। फ्री इन द सेंस मतलब ऐसे हेक्टिक वाले काम कुछ नहीं होते, मतलब मतलब मुझे फटाफट फटाफट निपटाने हो ऐसे काम नहीं रहते। एक्स्ट्रा अगर कुछ काम है तो मैं कर लेती हूँ। एक्स्ट्रा काम है जैसे कि मुझे कपड़ों की कोई आयरन वगैरह करनी है, तो एक ये फ़ायदा है हम लोग जल्दी खाना खा लेते हैं ना। आप लोग कई बार पूछते भी हो कि श्रद्धा इतना जल्दी आप लोग खाना खा लेते हो तो क्या रात को भूख नहीं लगती है क्या? तो नहीं, बिल्कुल भूख भूख तो कुछ नहीं लगती, बल्कि और अच्छा लगता है, क्योंकि जब हम सोने जाते हैं ना तो एकदम पेट हमारा हल्का हो जाता है, क्योंकि इतना जल्दी हम लोग खाना खा लेते हैं। और इसके अलावा मतलब बच्चों को पढ़ाने का मुझे अच्छा खासा टाइम मिल जाता है। शाम को मतलब सात बजे के बाद में कई बार मैं बाहर निकल जाती हूँ, वॉक वगैरह करके भी आ जाती हूँ, सब्ज़ी वगैरह लाना है तो वो भी लेके आ जाती हूँ। कई बार आ, मतलब फैम मतलब बाहर अगर नहीं जाती हूँ तो फिर मैं किसी न किसी फैमिली मेम्बर को फ़ोन लगा देती हूँ, मेरी सिस्टर को है, किसी को भी, तो उनसे बात भी हो जाती है। और फिर आठ सवा आठ बजे के बाद में मैं दोनों बच्चों को लेके बैठती हूँ, मतलब उनको पढ़ाऊँगी, नहीं तो उनके पास बैठूँगी, वो पढ़ते भी रहेंगे और मैं साथ में कुछ ना कुछ काम जो है वो करती रहूँगी। तो शाम को जल्दी खाना खाने के बहुत सारे फ़ायदे होते हैं। मतलब आप बॉडी के अकॉर्डिंग देखो तो वो काफ़ी मतलब हमारी बॉडी हेल्दी रहती है, और अदरवाइज़ आप देखो तो आप जल्दी फ्री हो जाओगे तो आप बहुत सारे काम जो है वो निपटा सकोगे। और मैंने मतलब बहुत सारे घर में ये देखा ही है कि आठ साढ़े आठ बजे के बाद में लेडीज़ किचन में घुसती है, तो मुझे बहुत आश्चर्य होता है कि इतना लेट अगर आप किचन में घुसते हो ना तो खाना वाना बनाते बनाते और खाते खाते और काम निपटते निपटते शायद रात की दस साढ़े दस बज जाती है। तो उसके बाद में फिर खाना डाइजेस्ट कब होगा? फिर उसके बाद तो ऐसा है कि आप पूरे दिन के इतने थके हुए रहोगे ना तो आपको मतलब खाना खाने के तुरंत बाद में बिस्तर ही दिखते हैं। ज़्यादा से ज़्यादा आप पाँच पंद्रह मिनट भले वॉक कर लोगे, लेकिन पाँच पंद्रह मिनट में खाना जो है वो डाइजेस्ट तो नहीं होता है ना। मतलब खाना खाने के करीबन दो घंटे बाद में ही आपको सोना चाहिए, तभी आपकी बॉडी जो है ना वो एकदम फिट रहती है। तो कोशिश करिए, हम तो खैर काफ़ी जल्दी खा लेते हैं, अगर आप लोग इतना जल्दी नहीं भी खा पाओ ना तो कम से कम आ, मतलब आठ बजे के पहले पहले कोशिश करो कि खाना खा लो। तो बहुत सारे फ़ायदे होते हैं जल्दी खाना खाने के। तो यहाँ पर बस फटाफट रोटी बन गई थी, फिर मैंने मम्मी जी को बोला कि आपके और बाबूजी दोनों के लिए खाना ले लो, तो बस वो अपना अपना खाना लेंगे। उसके बाद में आ, बस अभी बच्चे भी आने ही वाले हैं, जैन साहब भी आएंगे, मैं भी खाना खाऊंगी, तो ये सब बस चलते रहेंगे। तो और इसी के साथ में ही मैं भी बढ़ गई हूँ वीडियो के एंड की तरफ। उम्मीद करती हूँ कि आप सभी को मेरा आज का वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो यदि पसंद आया हो, मेरी बताई हुई रेसिपी अच्छी लगी हो, मेरे बताए हुए कुछ cleaning tips अच्छे लगे हो, कुछ भी पसंद आया हो वीडियो में, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करना और प्लीज़ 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 मेरे वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। व्हाट्सएप पे कर सकते हैं, आप व्हाट्सएप पे बहुत सारे आपके फैमिली ग्रुप होंगे उसमें शेयर कर सकते हैं।
अगर आप इंस्टाग्राम पे हैं तो आप इंस्टाग्राम पर भी मुझे फॉलो कीजिए, वहाँ पर भी आप शेयर कर सकते हैं। फेसबुक पे हैं तो फेसबुक पे फॉलो, फेसबुक पर आप मेरे वीडियो को शेयर कर सकते हैं। तो प्लीज़ आप इतना सा मुझे सपोर्ट कीजिए, मैं अच्छे अच्छे वीडियोज़ आप सबके लिए लेके आती रहूँगी। और इसी के साथ में ही आज का ये वीडियो करती हूँ यहीं पर एंड, मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye and take care.